सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल संजीब मिस्रा को और प्रेस कर ये बेल आइकॉन पर हर तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए फेमस परसनलिटीज के बारे में बताने वाला हूँ यानि कि मैं आज आपको राची और पटना के कंपेरिशन करके दिखाऊंगा तो देखते रहे हैं इस वीडियो को अंतक और बने रहे हैं मेरे साथ और अगर ये वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक किजिए दोस् दोस्तों राची और पटना दोनों ही सहर के अपने अपने महत्तु हैं चलिए आज मैं आपको दोनों सहर के कुछ महत्त पुन जानकारी देता हूँ बिहार की राजधानी पटना का छेत्रफल 517.3 वर किलोमिटर है तो जारखन की राजधानी राची का कुल छेत्रफल पटना के कुल छेत्रफल से बहुत ही ज्यादा यानि की लगभग 652 किलोमिटर का है पटना की आबादी लगभग 20.50 लाक है जबकि जारखंड की राजधानी राची की आबादी 10.70 लाक की है एक तरफ पटना है जिसकी साथ चर्थादर 78.48 परतीशत है वहीं दूसरी और राची है जिसकी साथ चर्थादर 76.06 परतीशत है एक तरफ तो राची है जिसे एक सांदार हिल स्टेशन के रूप में जाना जाता है लोग गर्मियों में अक्सर यहां छुटियां बिताने आते हैं वहीं दूसरी और पटना है जहां पर आपको इंडस्ट्रीज और बड़े-बड़े कार खाने देखने को मिलेंगे जहार खनकी राज़ानी राची के कुछ प्रमुक परेटनस थलो में मंदिर भगवान बिर्सा बायोलोजिकल पार्क और इन जैसे कई सारे परेटनस थल है वहीं दूसरी और बिहार की राज़ानी पटना में गोल घर संजय गांधी बायोलोजिकल पार्क बुद्धा स्मृति पार्क स्रिकिष्ण साइन्स सेंटर इसकौन मंदिर बिहार म्यूजियम गांधी संगरहाल है महात्मा गांधी से तू पटना म्यूजियम और महामीर मंदिर पटना जैसे सांदार टूरिस्ट अट्राक्शन्स है एक तरफ पटना है जहां ब्रिजो और बड़े बड़े रोड्स का जाल फैला हुआ है वहीं दूसरी और जहारखंड की राजधानी राची में रिंग रोड सरीखे कई सारे सांदार रोड्स अविलेवल है बिहार की राजधानी पटना से निकलने वाले कुछ प्रमुख लोगों में सुसांत सिंग राजपूत, संजय मीस्रा, नीतू चंद्रा, दलेर महंदी और आनंद कुमार जबकि जारखंड की राजधानी राची ने महिंद्र सिंग धोनी, सुप्रिया कुमारी, कोमल जा, कृस्न भारत द्वाज और दीपिका कुमारी जैसे प्रसिध लोगों को दिया है तो राची और पटना में कौन सा सहर आपको बेहतर लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं तो दोस्तों राची वर्सेस पटना की ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर ये video पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों को साथ जादा जादा सेयर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे दिये गए लाल कलर के सब्सक्राइब बेटन को प्रेस कर ले ताकि चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहे तो चलिए मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में जहां मैं संजीव रहूँगा मौजूद एक बहुती नए इन्फॉर्मेशन के साथ तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातर है